नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ प्रमुख समाजिक सुधार अधिनियम की, जो कि आधुनिक भारत में हुए हैं। अंग्रेज़ों ने कुछ काम अच्छे किए हैं जिनको हमें भूलना नहीं चाहिए। हालांकि उन्होंने हमारा शोषण किया और शोषण बहुत जमकर किया, ऐसा वैसा नहीं किया, लेकिन फिर भी गलती से ही कुछ काम हुए अच्छे कर गए। जैसे अगर हम प्रमुख समाजिक सुधार अधिनियम की बात करेंगे तो सबसे पहले है शिशु वध प्रतिबंध। क्योंकि हमारे भारत में पहले क्या होता था कि अगर बेटियां जन्म लेती थीं तो उनको मार दिया जाता था ताकि बाद में उनके विवाह की झंझट ना हो, या और भी बहुत सारी ऐसी परंपराएं थीं जिनके कारण बेटियों को मार दिया जाता था, तो वो उस पर प्रतिबंध अंग्रेज़ों ने लगाया था। वही चीज़ है शिशु वध प्रतिबंध ब्रिटिश कालीन भारत में सत्रह सौ पंचानवे में बंगाल रेगुलेशन द्वारा जारी किया गया था। इस आदेश के द्वारा कन्याओं को जन्मते ही मार डालना ताकि बाद में उनके विवाह आदि का झंझट ना पैदा हो, दंडनीय अपराध घोषित कर दिया गया। मतलब कहा गया अगर अब आप अपनी बेटी को मारते हैं जन्म के बाद तो यह एक अपराध होगा और इसके लिए दंड का प्रावधान भी किया गया, यानी दंडनीय अपराध होगा। सर जॉन शोर के समय में सत्रह सौ पंचानवे में यह आदेश जारी किया गया था। हालांकि अठारह सौ चार में लॉर्ड वेलेजली ने इसमें और भी सुधार किए थे। फिर है सती प्रथा प्रतिबंध। राजा राम मोहन राय के प्रयासों से सती प्रथा प्रतिबंध चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने लगाया। मतलब सती प्रथा आप जानते हैं, जब पति की मृत्यु होती थी तो पत्नी को भी जला दिया जाता था, तो इस पर रोक किसने लगाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यहीं से पूछा जाता है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, ये वायसराय थे भारत के, अठारह सौ उनतीस में चार दिसंबर को इन्होंने प्रतिबंध लगा दिया। किसके प्रयासों से? राजा राममोहन राय के बार-बार कहने पर। फिर है दास प्रथा प्रतिबंध। अठारह सौ तिरालीस में लॉर्ड एलनबरो ने दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया। लॉर्ड एलनबरो ये भी वायसराय थे। अगला है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। ईश्वर चंद विद्यासागर के प्रयासों से हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल के दौरान तैयार किया गया था। यह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग द्वारा पारित किया गया था। हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह को सबसे पहले लॉर्ड कैनिंग ने वैध माना था। देखिए, डलहौजी के समय में ये प्रस्ताव या मसौदा तैयार किया गया था, लेकिन अठारह सौ छप्पन में चूंकि डलहौजी जा चुका था और कैनिंग आ गया था तो उसके शासनकाल में इसको पारित किया गया विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में। किसके समय में? कैनिंग के समय में।
फिर है सिविल मैरिज एक्ट, नागरिक विवाह अधिनियम इसको बोलते हैं। 1872 में लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक ये वायसराय था, भारत का वायसराय था, इसके समय यह अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम के द्वारा लड़कियों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 14 वर्ष और लड़कों के लिए 18 वर्ष निर्धारित की गई, तो इसको आप ध्यान में रखना। फिर है सम्मति आयु अधिनियम, सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लॉर्ड लैंसडाउन ने या इनके समय ये अधिनियम पारित किया गया। इसके तहत लड़की के लिए विवाह की आयु 12 वर्ष कर दी गई, यानी कि फिर से घटा दी गई। पहले 14 वर्ष की गई थी, फिर 2 वर्ष घटा दी गई। फिर आता है इसके बाद शारदा अधिनियम। ये सब सामाजिक सुधार हैं जो अंग्रेजों ने किया था। शारदा शारदा अधिनियम में क्या कहा गया, उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन के समय यह अधिनियम पारित हुआ। इसके तहत लड़की के लिए जो विवाह की आयु है वो 14 वर्ष और लड़कों के लिए 18 वर्ष निर्धारित की गई, यानी कि जो सिविल मैरिज एक्ट था उसी को दोहरा दिया गया। फिर है हिंदू महिला संपत्ति अधिनियम। 1937 में लॉर्ड लिनलिथगो के समय यह अधिनियम पारित किया गया। थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। इसके तहत हिंदू महिलाओं को संपत्ति का अधिकार मिल गया। चूँकि पहले क्या था, महिलाओं को संपत्ति में कोई अधिकार नहीं था, लेकिन अब इस अधिनियम के द्वारा महिलाओं को भी संपत्ति में अधिकार दिया जाने लगा। तो ये कुछ प्रमुख सामाजिक सुधार थे आधुनिक भारत में जो अंग्रेजों ने किए थे। भले ही उन्होंने गलती से ही किए, लेकिन किए, और आज हम लोग इसकी सराहना करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।